जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका PRATHMIK EDUCATION पर। जिसे अपने दुखों से मुक्ति चाहिए उसे लड़ना होगा, और जिसे लड़ना है उसे पहले अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि ज्ञान के बिना लड़ने गए तो आपकी हार निश्चित है। दुखों से मुक्ति चाहिए तो आपको लड़ना पड़ेगा, परिश्रम करना पड़ेगा। बेरोजगारी से अगर मुक्ति चाहिए तो आपको कठिन परिश्रम करके पढ़ना होगा, बिना पढ़े आपको मंजिल हासिल नहीं होगी। ये शुरू करते हैं UP TET CTET के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो सीडीपी से हैं, देखते हैं। व्यक्तियों के शारीरिक बीमारियों में कितने प्रतिशत तक दबाव की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? व्यक्तियों के शारीरिक बीमारियों में कितने प्रतिशत तक दबाव की भूमिका महत्वपूर्ण होती है यह है तो वह है 50 से 70% तक, क्योंकि इसमें दबाव की भूमिका कितनी होती है? 50 से 70% के अतिरिक्त निम्नलिखित कुछ तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर करती हैं। इन सब के अतिरिक्त वह कौन सी तकनीक है जो परीक्षा में होने वाली चिंताओं को दूर करती है जिनके कारण? तो वह है परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना। कैसे? परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को बढ़ा देता है, जबकि प्रश्न पत्र के पैटर्न से परिचित हो जाना, समर्थन प्राप्त कर लेना, विशेषताओं पर बल दे देना, यह सब चिंता और तनाव को दूर कर देती है। जब प्रश्न पत्र और पैटर्न को आप समझ गए तो क्या समस्या है, सवाल तो हल होने ही है, तो सारी जो चिंता है, तनाव है, वह दूर हो जाता है। मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की क्या विशेषता है? मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की क्या विशेषता है, विशेषता क्या है? तो वह होता है संवेदनात्मक रूप से संतुलित। कैसे? मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की मुख्य विशेषता होती है कि वह संवेगात्मक और संवेदनात्मक दोनों रूप से संतुलित रहे, वह अपने व्यवहार को नियंत्रित कर रहे और उसमें जो भावनाएँ हैं उनको निर्देशित करने की क्षमता और उसमें योग्यता वह रखता हो। यही एक मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की विशेषता है। धीमी अधिगम गति बालकों के लिए सर्वाधिक प्रभावी है। धीमी अधिगम गति बालकों के लिए सर्वाधिक प्रभावी है, तो उसमें क्या आएगा? तो उसमें आएगा दृश्य श्रव्य काव्य विधि। दृश्य श्रव्य विधि। धीमी गति से अधिगम करने वाले व्यक्ति या बालकों के लिए शिक्षण की दृश्य श्रव्य जो विधि है वो प्रयोग की जानी चाहिए। ऐसे विद्यार्थियों के सामने अमूर्त विषय से संबंधित मूर्त वस्तुओं को प्रस्तुत कर अधिगम की प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाया जा सकता है।
निम्न में से कौन सा तरीका प्रत्यक्ष समायोजन का है? निम्न में से कौन सा तरीका प्रत्यक्ष समायोजन का है? तो वह है लक्ष्यों का प्रतिस्थापन। क्या है? लक्ष्यों का प्रतिस्थापन। जब लक्ष्यों का समायोजन के मध्य जो टकराव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है तो इसमें बालक, प्रतिभाशाली बालक अपने लक्ष्यों के प्रति प्रतिस्थापन करता है और वातावरण के साथ समायोजित करने लगता है। तो क्या है? लक्ष्यों के प्रति प्रतिस्थापन। रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है। रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है किसमें? दबाव से निपटने में। किसमें? दबाव से निपटने में। रक्षा तंत्र का उपयोग व्यक्ति तब करता है जब वह दबाव की स्थिति में नहीं पड़ना चाहता, अर्थात वह अपने दोषों का स्थानांतरण किसी अन्य परिस्थिति पर या अन्य व्यक्ति पर कर देता है, थोप देता है, जिससे वह मानसिक तनाव से बच जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? क्या करता है? उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है। तो वह है पूर्ण अभिव्यक्ति, संगतिकरण और सामान्य लक्ष्य की ओर समान निर्देशन। क्या करना है? सामान्य निर्देशन। कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वह खेलने के लिए चले जाते हैं। जब तक कि वे पहले अच्छा महसूस नहीं करते, उनके व्यवहार में कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र परिलक्षित होता है? लोगों का कहना है कि जब बालक या बच्चे को गुस्सा आता है तो वह खेलने चला जाता है और उसमें अच्छा महसूस नहीं कर पाता। उनके इस व्यवहार में कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र जो परिलक्षित होता है वह है विस्थापन का। किसका? विस्थापन का। बालक परिस्थिति बस जो व्यवहार में परिवर्तन होता है वह पूरी परिस्थिति हट जाने पर बालक पूरी तरह जो है व्यवहार करने लगता है। इसमें बालक के व्यवहार का विस्थापन हो जाता है और अस्थायी एवं परिस्थिति वश होता है यह विस्थापन। विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए कौन सा तरीका महत्वपूर्ण? तो अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण, क्योंकि विद्यार्थी के अच्छे मानसिकता को बनाए रखने के लिए या मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए अध्यापक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है और विद्यालय की वातावरण की महत्व जो भूमिका होती है उसमें बहुत बड़ा योगदान होता है। किसी भी बालक के मानसिक रूप से अस्वस्थ होने के कारण है, किसी भी बालक के मानसिक रूप का अस्वस्थ होने का कारण है, क्या कारण है? उपरोक्त सभी। कैसे? परिवार एवं वातावरण, कक्षा एवं वातावरण, पड़ोस का वातावरण, सभी इसमें अपना अपना थोड़ा बहुत योगदान देते हैं। बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है किस पर? विद्यालय पर, परिवार पर, समुदाय पर, सभी पर। तो सभी पर, सभी पर निर्भर करता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानसिक स्वास्थ्य स्वस्थता की एक ऐसी स्थिति है जिसमें किसी व्यक्ति को अपनी क्षमताओं का एहसास होता है, जीवन के सामान्य तनावों का सामना जो करता है, लाभकारी और उपयोगी रूप में काम कर सकता है, वो अपने परिवार समाज के प्रति योगदान करने में सक्षम होता है, जो समुदाय और विद्यालय पर ही निर्भर रहता है।
आधुनिक युग में मानसिक स्वास्थ्य पर किसका सबसे बुरा प्रभाव पड़ा है? आधुनिक युग में मानसिक स्वास्थ्य पर किसका सबसे बुरा प्रभाव पड़ा है? तो जीवन की अस्थिरता का। क्या है? जीवन की अस्थिरता का। ये व्यक्ति के जीवन में तनाव की स्थिति डालती है। विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में मानसिक कमी किसका एक लक्षण है? तो वह डिस्ग्राफिया का। किसका? डिस्ग्राफिया का। डिस्ग्राफिया कब होता है? जब बच्चा लिखावट में विकृत हो और ऐसे बालक अधिगम अच्छा अक्षमता को प्रदर्शित करते हैं। जब एक बच्चा निम्नलिखित व्यवहार में प्रदर्शित करता है तो शिक्षक तनावग्रस्त बच्चे की पहचान कर सकता है। वह पहचान कैसे करेगा? तो वह आक्रामक व्यवहार पे करेगा, क्योंकि जब तनाव की स्थिति होती है तो प्रायः दो अनुक्रियाएं होती हैं, मनोवैज्ञानिक प्रतिक्रियाएं और दैहिक प्रतिक्रियाएं। मनोवैज्ञानिक प्रतिक्रियाओं में एक प्रकार का मानसिक विघटन पाया जाता है। मानसिक विघटन भी दो भागों में बांटा गया है, क्या? एक संवेगात्मक और एक संज्ञानात्मक। संवेगिक अनुक्रियाओं में चिंता, अवसाद, आक्रामकता, क्रोध, भाव शून्यता आदि होती है और अंत में वह आक्रामक व्यवहार को प्रदर्शित करता है। अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण है, अंगूर खट्टे हैं का उदाहरण है यौक्तिकरण। क्या है? यौक्तिकीकरण। यौक्तिकीकरण का एक उदाहरण है कि मनोवैज्ञानिक रूप से रक्षा प्रणाली है जिसमें विवादास्पद व्यवहार को तार्किक रूप से उचित ठहराने की कोशिश की जाती है तथा परिणाम के अनुसार कारण व्यक्त किया जाता है। क्या कहा जाता है? यौक्तिकीकरण। मानसिक स्वास्थ्य एक विज्ञान है जो मानवीय कल्याण से संबंध रखता है। यह सारे मानवीय संबंधों तथा बातों को छाया रहता है, बातों पर छाया रहता है। किसने कहा है? तो ये कहा है क्रो एंड क्रो ने। किसने कहा है कि मानसिक अयोग्यता का अर्थ है मानसिक स्वास्थ्य के नियमों की खोज करना तथा उसे बनाए रखना? किसने कहा है कि मानसिक मानसिक आरोग्यता का अर्थ है मानसिक स्वास्थ्य के नियमों की खोज तथा उसको बनाए रखना? ये कहा है ड्रेवर ने, जेम्स ड्रेवर ने कहा है। और उन्होंने अपनी एक पुस्तक 1908 में लिखी थी, उसका नाम था a mind that found itself, जिसमें उन्होंने पागलों की दशा को सुधारने का प्रयास किया था। एक कक्षा चार का बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है तो आप क्या करेंगे? तो जो हमको करना है, एक अध्यापक का कर्तव्य है, वह स्वयं परामर्शदाता की भूमिका में निर्वाह करेंगे। बच्चे की कुंठाग्रस्ती स्थिति को देखने के बाद, जानने के बाद अध्यापक को चाहिए कि सर्वप्रथम बच्चे से वह बातचीत करे और बातचीत करके यह कारण का पता लगाए कि उसको क्या हुआ है और उसकी समस्या का समाधान ढूंढने का प्रयास करे। इस अवस्था में अध्यापक को परामर्शदाता की भूमिका में निर्वाह करना चाहिए। मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो वह है बालक के मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करना, कुसुम योजना का निवारण करना। तो ये दोनों सही हैं।
निम्नलिखित में से मानसिक विकार के लक्षण को सभी दर्शाते हैं सिवाय किसके? संबंध के। किसको? संबंध के। मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्यापक का केंद्र बिंदु है। मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्यापक का केंद्र बिंदु है। किसने कहा है? तो जेम्स ड्रेवर ने कहा है। किसने? ड्रेवर ने। गुण अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के नहीं हैं तो वह है बहुत विनीत और स्वयं में सीमित है। मानसिक स्वास्थ्य और घनिष्ठ में संबंध है किसका? तो समायोजन का। समायोजन, मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन में घनिष्ठ संबंध है। के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कुछ तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंताओं को दूर करती हैं। तो वह क्या है? परिणाम में बहुत अधिक सोचना, परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना। बच्चों में सीखी गई निसहायता का कारण है। बच्चों में सीखी गई निस्सहायता का कारण है कि इस व्यवहार को अर्जित कर लेना कि वे सफल नहीं हो सकते, यही निसहायता। सीखने में आसक्त बच्चों के संदर्भ में तत्काल संबद्धता प्रदान करना, सहयोग पर बल देने तथा गैर अधिगमात्मक तकनीक जैसे तत्काल सूचनात्मक बुद्धिपूर्वक गवेषणा तथा सामग्री प्रबंधन को उत्तोलन में निम्नलिखित में किस रूप से प्रसिद्ध है या संबंध है? तो वह किस रूप से संबंध होगा? तो वह होगा संग्रहित अधिगम से। किसके? संग्रहित अधिगम से। सीखने में आसक्त बच्चों के संदर्भ में जो तत्काल संबद्धता होती है उसमें अधिगमात्मक तकनीकी जैसी तत्काल सूचनात्मक बुद्धिपूर्वक गवेषणा तथा जो उसमें सामग्री लगती है उसके अधिगम को संबंधित करता है। इनमें इन सब के माध्यम से बच्चों के अधिगम को सुधार किया जा सकता है। अगर ये सब मिल जाती हैं तो बच्चों के अधिगम में सुधार किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा उपागम अशांतकारी व्यवहार संबंधी विकार वाले बच्चे के साथ व्यवहार करने के लिए बच्चे को उसके आसपास के लोगों और सामाजिक संस्थाओं के साथ अंतःक्रिया का सुझाव देता है? वह अंतःक्रिया का सुझाव देता है। वह क्या है? तो वह है पर्यावरणीय। अशांतकारी व्यवहार को सामान्यतः समायोजन की समस्या संबंधित विकार है, इसलिए अशांतकारी व्यवहार से संबंधित विकार वाले बच्चे को उसके परिवार के आसपास के लोगों को और सामाजिक संस्थाओं जैसे परिवार, समुदाय, विद्यालय या वातावरण, इनके साथ अंतःक्रिया करने का क्या करता है? सुझाव देता है। किसके साथ? पर्यावरणीय।
निम्नलिखित में से किसके अतिरिक्त सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न होती है? तो अधिगम अक्षमता शिक्षण की शैली पर उत्पन्न होती है, क्योंकि अधिगम अक्षमता का तात्पर्य सीखने की योग्यता अथवा क्षमता की कमी अनुपस्थिति से है। यह क्षमता थोड़े बहुत अंतर के साथ जीवन पर्यंत चलती है, जबकि शिक्षक की शिक्षण शैली शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को ही बाधित कर सकती है, ना कि पूरे अधिगम को। बच्चों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी है? पिछड़े बच्चों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी है? तो सिरिल बर्ट ने दी है। विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका एक लक्षण है? तो वह है डिस्ग्राफिया। लिखने के से संबंधित कहीं भी अगर प्रश्न आता है तो वह डिस्ग्राफिया के नाम से जाना जाता है। मैं एक मानव हूँ और जो भी कुछ करता हूँ वह मानवता को प्रभावित करता है, मुझे उसी से मतलब है। किसी भी इंसान को मारना आसान है परंतु उसके विचारों को नहीं। महान साम्राज्य टूट जाते हैं, तबाह हो जाते हैं, जबकि उनके विचार बच जाते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।